हेलो फ्रेंड्स, फिर से इस वीडियो में मैं आपको कुछ डेली यूज सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करवाऊंगा और ये सेंटेंसेस हैं झगड़े वाले, यानी जब लड़ाई झगड़ा होता है तो उस मौके पर ये सेंटेंसेस बोले जाते हैं, ठीक है। जैसे सेंटेंस है, आप आपे से बाहर क्यों हो रहे हो। ये सेंटेंस हम कब बोलते हैं? जब किसी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, ठीक है। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे why are you losing your temper, why are you losing your temper, okay. दूसरा सेंटेंस है, तुम बड़े चिड़चिड़े स्वभाव के हो, ठीक है। जैसे हर मतलब छोटी से छोटी बात पर एकदम से गुस्सा आता है, चिड़चिड़ा होता है, तो कहते नहीं कि तुम बहुत ही या बड़े चिड़चिड़े स्वभाव के हो या तुम बड़े चिड़चिड़े हो, इस टाइप से बोलते हैं। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे you are very short tempered. Short tempered का मतलब है चिड़चिड़ा स्वभाव का, ठीक है। You are very short tempered. Next sentence है सावधान, ठीक है। यानी जब हम किसे बोलते हैं ना कि सावधान, यह दोबारा मुंह से न निकालना, ठीक है, यह दोबारा मुंह से ना निकालना। बिवेयर, बिवेयर का मतलब होता है सावधान। Don't utter, don't utter it again, don't utter it again यानी यह दोबारा मुंह से ना निकालना, दोबारा मत बड़बड़ाना इस बात को, इस टाइप से हम इसको बोलते हैं, ठीक है। अगला हमारा सेंटेंस है, उसने मेरी नाक में दम कर रखा है। ये सेंटेंस हम कब बोलते हैं? जब कोई हमें बहुत ज़्यादा परेशान करता है, ठीक है। उसने मेरी नाक में दम कर रखा है, तो इसको कैसे बोलेंगे? देखिए, he has got on my nerves, he has got on my nerves, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है फ्रेंड्स, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है, ठीक है, यानी मैंने आपको क्या नुकसान पहुंचाया है, इस टाइप का ये सेंटेंस है, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे what harm, what harm have I done to you, what harm यानी क्या नुकसान, have I done to you मैंने आपको पहुंचाया है, मतलब मैंने आपका क्या बिगाड़ा है, ओके। आवेश में मत आओ, आवेश में मत आओ यानी बहुत ज़्यादा गुस्से में, बहुत ज़्यादा नाराज़ मत हो, ठीक है। तो इसको बोलेंगे don't get worked up, don't get worked up, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, क्या आपके होश ठिकाने हैं, यानी आप आपके होश ठिकाने तो हैं, इसको ऐसे बोलते हैं ना, तो इंग्लिश में हम बोलेंगे इसको are you in your senses, are you in your senses, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, तुम्हें खुद को सुधारना पड़ेगा, ओके, तुम्हें खुद को सुधारना पड़ेगा, अपने आप को ठीक करना पड़ेगा, इसको बोलेंगे you will have to mend your ways, ठीक है। ये वेज लिखा हुआ है यहाँ पर, W A Y S, you will have to mend your ways, तुम्हें अपने आप को सुधारना पड़ेगा, अपने अपने तरीके ठीक करने पड़ेंगे। जो हो सो हो, ओके, जो हो सो हो, इसको कैसे बोलते हैं? Come what may, Come what may. Okay, अगला सेंटेंस हम देखते हैं इस पेज पर, ठीक है, यहाँ पर। तो देखिए सेंटेंस क्या है, आपके सामने स्क्रीन पर है। कैसे बोलेंगे इसको? मेरी आँखों से दूर हो जाओ, यानी मेरी नज़रों से दूर हो जाओ, मुझे मत दिखाई दो। जैसे हम किसी से बहुत ज़्यादा नाराज़ होते हैं तब हम ये सेंटेंस बोलते हैं, यानी मेरी नज़रों से हट जाओ, मेरी आँखों से दूर हो जाओ, मेरी नज़रों से दूर हो जाओ। कैसे बोलेंगे? Get out of my sight, get out of my sight. और अगर हमें इसको दूसरे वर्ड्स में बोलना हो तो ऐसे बोल सकते हैं, गेट लॉस्ट, गेट लॉस्ट। ठीक है, अगला सेंटेंस है, बात को ज़्यादा मत बढ़ाओ, बात को ज़्यादा मत बढ़ाओ। ठीक है, यानी कोई बात चल रही है और कोई उस बात को ज़्यादा बढ़ा रहा है या फिर लड़ाई जैसी कंडीशन बन गई है। ठीक है, तो कैसे बोलेंगे देखिए, now put an end, now put an end to controversy, now put an end to controversy, यानी जो भी बातचीत चल रही है, जो भी कन्वर्सेशन चल रहा है उसको रोक दो, मतलब बात को ज़्यादा मत बढ़ाओ। ये जो एंड है इसका मतलब होता है ख़त्म करना, ई एन डी। ठीक है, अगला सेंटेंस है भाड़ में जाओ। भाड़ में जाओ यानी जब हम किसी से बहुत ज़्यादा नाराज़ रहते हैं, किसी से हमारी गुफ्तगू चल रही है और वो गुफ्तगू, वो बातचीत हमारी नाराज़गी में बदलती जा रही है, तो हम गुस्से में इस सेंटेंस को बोलते हैं, यानी भाड़ में जाओ। तो इसको बोलते हैं go to hell, go to hell. वैसे हेल का मतलब नरक होता है, जहन्नुम होता है, बुरी जगह, बुरी जगह को हम हेल बोलते हैं। ठीक है, लेकिन ये सेंटेंस गुस्से में बोला जाता है कि भाड़ में जाओ, यानी मुझे नहीं पता तुम्हारे साथ क्या होगा, तो इसको बोल देते हैं गो टू हेल। ओके, झगड़े का फैसला हो गया, झगड़े का फैसला हो गया, यानी कोई लड़ाई चल रही थी, कोई झगड़ा चल रहा था, तो वो चीज़ सेटल हो गई, वो निबट गई। ठीक है, द क्वेरल इज सेटल्ड. ठीक है, द क्वेरल इज सेटल्ड, यानी जो भी झगड़ा चल रहा था वो निबट गया है, वो फैसला मतलब उसका हो गया है। नेक्स्ट है, अब किसी तरह बात को निपटाओ, यानी कोई भी बात चल रही है, कोई नाराज़गी की बात चल रही है, कोई गुस्से की बात चल रही है, तो कहते हैं कि अब किसी तरह इस बात को ख़त्म करो, बात को निपटाओ। ठीक है, तो कैसे बोलेंगे? अब को इंग्लिश में बोलते हैं now. Now settle the matter somehow. Somehow का मतलब होता है किसी तरह। Now settle the matter somehow. तो फ्रेंड्स हमने इस वीडियो में देखिए अब एक सेंटेंस और रह गया है, मैंने यहाँ पर ये लिख रखा है, इसको और देख लेते हैं पहले।
अब एक दूसरे से मिलो, यानी अब एक दूसरे के दोस्त बन जाओ। Now be friends, now अब, नाउ मीन्स अब, बी फ्रेंड्स दोस्त बन जाओ, यानी एक दूसरे के दोस्त बन जाओ, झगड़ा ख़त्म करो और अब दूसरे के, एक दूसरे के दोस्त बन जाओ। Now be friends. Friends हमने इस वीडियो में देखे कुछ झगड़े वाले सेंटेंसेस। आप यहाँ से देखिए, मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ, तो आप इस चाहें तो इन सेंटेंसेस का स्क्रीन शॉट ले सकते हैं। ओके, यहाँ पर आप देखिए सारे सेंटेंसेस मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मतलब लैंग्वेज में सेंटेंसेस हैं। हिंदी के साथ आप आराम से इन सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। हर सेंटेंस के लिए हमने यहाँ पर हिंदी लिखी है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं इसका और बहुत ही आसान तरीके से इनको समझ सकते हैं। और फ्रेंड्स हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है डिक्शनरी का, आप चाहें तो उस लिंक पर क्लिक करके वो डिक्शनरी ऑनलाइन अपने घर मंगवा सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन उसका ऑर्डर कर सकते हैं ताकि आप वोकेबलरी इंप्रूव कर सकें, वर्ड मीनिंग्स याद कर सकें। Thanks for watching.